लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर भारत और चीन के बीच तनाव की खबरें आए दिन आ रही हैं। वहीं चीनी सैनिकों के घुसपैठ के बाद से भारतीय सेना ने भी मोर्चा संभाल लिया है। इस बीच पूर्व congress अध्यक्ष राहुल गांधी ने मोदी सरकार पर निशाना साधा। राहुल गांधी ने केंद्र सरकार से ये पूछा कि क्या भारत सरकार इस बात की पुष्टि कर सकती है कि कोई चीनी सैनिक भारत सीमा में नहीं घुसा है। वहीं इससे पहले congress प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने कहा कि चीनी सेना द्वारा भारतीय सीमा में घुसपैठ के दुस्साहस पर मोदी सरकार मौन क्यों बैठी है। गौरतलब है कि नई सैटेलाइट इमेज आने के बाद एलएसी पर चीन, चीनी सैनिकों की बड़ी संख्या में घुसपैठ को लेकर अलग-अलग दावे किए जा रहे हैं। एक तरफ कहा जा रहा है कि ताजा जारी सैटेलाइट इमेज में बहुत अधिक संख्या में चीनी सैनिकों के घुसपैठ के आसार कम दिख रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ यह भी कहा जा रहा है कि 5000 से अधिक चीनी सैनिक एलएसी पर आ गए हैं।